नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे और घर पे होंगे। दोस्तों, आज हम ये old blouse पीस का रीयूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ से मैं बैक सीट बैक पार्ट है जहाँ से मैं कट कर लूँगी और यहाँ पे जो मार्जिन का कपड़ा था ब्लाउज में वो हम खोल लेंगे साइड में से। देखिए यहाँ पे मैंने ऐसे खोल लिया है बैक साइड का और टक्स जो था वो भी मैंने खोल लिया। अब हम यहाँ से एक स्क्वायर पीस निकाल लेंगे साइड में से। ये मेरा ओल्ड पैटर्न का ब्लाउज था जिसका मैंने रीयूज़ किया है और बहुत ही प्यारा सी हम बहुत ही यूज़फुल सी खास चीज़ बनाएंगे। तो ऐसे मैं दो पार्ट निकाल लूँगी बैक साइड में से, यहाँ से भी हम निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए दो पार्ट हमारे रेडी हो गए हैं। अब मैं इसका नाप आपको बताती हूँ। तो यहाँ से है ये नाइन इंचेस और यहाँ से सिक्स इंचेस है। अब हमें क्या करना है, जिप को लेना है एक और ऐसे उल्टा रख के सीधा सिलाई कर लेना है। अब हम यहाँ पे प्रेस स्टिच कर लेंगे। अब उसी तरीके से दूसरी साइड भी हमें लगाना है, ऐसे उल्टा रखना है और सिलाई कर लेनी है। सिलाई हो गई, प्रेस स्टिच भी हो गई। अब हम यहाँ पे वन इंच पे कट लगा लेंगे और दूसरी जिप को हम अटैच करेंगे। उसी तरीके से हमें ऐसे उल्टा रखना है जिप को और सिलाई करनी है। दोस्तों, अगर आपको बैग का कोई भी लो मटेरियल मंगवाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। देखिए यहाँ पे हमने दोनों पार्ट को अटैच कर लिया है। अब देखिए ये नीचे का जो पार्ट है हमने जिप अटैच की थी उसी के नाप से हमें नॉन वन कट करना है और ये जो हमने जिप का जोड़ लगाया था वहाँ पे हमें ऐसे नॉन वन को अटैच कर लेना है। देखिए इस तरीके से। अब हम इसे प्रेस स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने प्रेस स्टिच कर ली है। अब ऊपर का पार्ट ऐसे नीचे रखना है और जिप के अंदर हम रनर को डाल देंगे। रनर को डालना बहुत ही आसान है, ऐसे ओपन करके हमें बस डाल के पुश करना है। अब हमें नाइन बाय फोर इंचज़ का ऐसा पार्ट लेना है, उसे ऐसे फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे हमें पीछे की साइड इस तरीके से रख के यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करनी है। बहुत ही आसान सा बैग है, झटपट रेडी हो जाता है और बहुत ही यूज़फुल है। इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है और थोड़ी सी हम फिनिशिंग देंगे और नीचे की ओर राउंड शेप देंगे। अगर आपको ऐसे स्क्वायर कॉर्नर वाला बनाना है तो भी बना सकते हैं। अब हम दूसरी साइड भी कट कर लेंगे उसी के नाप से।
अब मैं यहाँ पे 46 इंचज़ की ये डोरी ले रही हूँ और अगर आपको ये डोरी ख़रीदनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहाँ से परचेस कर सकती हैं। और यहाँ पे मैं ये जो सेंटर वाला जिप है वहाँ पे हमने ये डोरी को अटैच कर लिया है। अब ऐसे फोल्ड करके पूरे सर्कल में, पूरे राउंड में हम स्टिच कर लेंगे। अब हम कवर सिलाई के लिए इस तरीके की स्ट्रिप ले रहे हैं। यहाँ पे आप नॉन वन की जगह पे सिंपल कपड़ा या शॉपिंग बैग का कपड़ा भी यूज़ कर सकती हैं। देखिए यहाँ पे हमने बैग को रेडी कर लिया है। इसमें टोटल हमने तीन पॉकेट किए हैं, बड़ा सा और छोटा, अंदर की ओर और ऊपर की ओर। बहुत ही प्यारी प्रिटी है, कोई भी आप ड्रेस में मैचिंग करके पहन सकते हैं। अब देखिए बैक साइड में से ये जो बचा हुआ कपड़ा था उसका यूज़ कर रहे हैं। फोर बाय फोर इंचज़ का ये है और अब हम फोर इंचज़ की जिप को लेंगे, ऐसे उल्टा रखना है और सिलाई कर लेनी है और प्रेस स्टिच करेंगे। प्रेस स्टिच करने के बाद जिप को ऐसे ओपन कर लेंगे और यहाँ पे सिलाई कर देंगे और उसी तरीके से प्रेस स्टिच भी कर लेंगे। उसके बाद हम जिप के अंदर रनर को डाल देंगे और इसे हमें उल्टा कर लेना है। उल्टा करने के बाद यहाँ पे हमें सिलाई कर लेनी है। सिलाई करने के बाद इसे हमें पहले सीधा कर लेना है सिलाई करने से पहले, और ऐसा लूप्स बना लेना है। और रनर के अंदर जो होल होता है उसके अंदर ये लूप्स हम डाल देंगे और इसे सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद इसे ऐसे फोल्ड करते हुए सिलाई करनी है और ये लूप्स है उसे सेंटर में जहाँ पे जिप आ रही है वहाँ पे ऐसे रखना है और इसके ऊपर फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेनी है। जैसे हम पिलो कवर में, पिलो में बंद करते हैं ना, उसी तरीके से हमें फोल्ड करते हुए सिलाई करनी है। तो यहाँ पे ये रेडी हो गया पाउच। आप अलग से भी बना सकते हैं और ये मैंने पर्स में जॉइंट कर दिया है ताकि हम इसमें ईयरफोन, डेटा केबल, कुछ भी हमारा छोटा मोटा जो सामान है उसमें रख सकते हैं और बहुत ही यूज़फुल है। तो आपको ये दो आइडिया कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे नए आइडिया के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।